Hey everyone, welcome back. ये wangxianfanfiction है always you my love. ये उसका पार्ट एट है। प्रीवियस पार्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ पे चेक कर सकते हो। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। वांगशी विंग को रूम में ले जाता है। रूम में ले जाने के बाद वो उसे बेड पे लिटा देता है। उसके बाद वो विंग के चारों तरफ एक बैरियर लगा देता है। जिनलिंग, युआन और म्यांमा तीनों जल्दी से विंग के पास आते हैं। म्यांमा आकर बोलती है, प्रिंस, इसके लिए ही आपने हमसे वो तालिस्मान बनवाया था? वांगशी अपने सर को हिलाता है। जिनलिंग जल्दी से जाकर विंग को चेक करता है। विंग को चेक करने के बाद जिनलिंग वांगजी से बोलता है, ये इनके नेचर में है और अब इनकी बॉडी इस चीज़ को एडॉप्ट कर रही है। हम लोग ज़्यादा टाइम तक नहीं रोक पाएंगे। ये चीज़ कभी ना कभी तो सामने आएगी। वांगशी बोलता है, लेकिन जहाँ तक है यह अभी सही समय नहीं है। विंग एक बच्चा है और इसका न जाने क्या इम्पैक्ट हो उस पर। इधर शावू को एक सेल में बंद कर दिया जाता है। शावू काफ़ी ज़्यादा गुस्से में थी और वो विंग की वजह से हैरान भी थी। वो सोचती है, आखिर ये सब क्या था, उसके पास इतनी सारी पावर्स और वो उसका कौन सा रूप था। शावू कहती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो इतनी आसानी से अपने हाथ से वांगजी को जाने दे। मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। मैं पता लगा कर रहूँगी। अगर इन्होंने मुझे यहाँ बंद कर भी दिया तो क्या? मुझे पता है मुझे क्या करना है, लेकिन अब पहले उसका पता लगाना है। शावू पेपर डोल बनाती है और उन्हें वहाँ से रूम से बाहर भेज देती है। वो पेपर डोल्स किसी भी तरह विंग के रूम तक पहुँच जाते हैं, जहाँ पर वे सभी बातें कर रहे थे। जिंगे को जैसे ही इस बारे में पता चलता है, वो जल्दी से वांगशी और विंग के पास जाता है। वो काफ़ी ज़्यादा पैनिक हो रहा होता है और जैसे ही वो विंग को देखता है, वो काफ़ी ज़्यादा नर्वस हो जाता है। वांगशी जिंगे की कमर पे हाथ रखते हुए बोलता है, don't worry, वो ठीक है। जिंगे बोलता है, लेकिन ब्रदर ये सब हुआ क्या और आपने शावू को क्यों नज़र बंद करवाया और आपको विंग को इस तरह से बैरियर में रखने की क्या ज़रूरत है? युआन बोलता है, प्रिंस, अच्छा होगा अगर आप हमें भी सारी बात बता दें, क्योंकि तभी हम ब्रदर वे को और अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकेंगे। शावू भी उनकी बातें उस पेपर डोल के द्वारा सुन सकती थी। वांगशी बोलता है, विंग में डार्क एनर्जी है, उसकी बॉडी का नेचर काली शक्तियों का है। ये सुनते ही तो मानो सभी को झटका लगता है। युआन बोलता है, लेकिन ऐसे कैसे? जहाँ तक है तीनों ही रेलम में काली शक्तियों का उपयोग करना मना है। इनका इस्तेमाल करने पर आपको पनिशमेंट से कोई नहीं बचा सकता।
तो फिर ब्रदर वे कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं? क्या इन्होंने चुपचाप काली शक्तियों का इस्तेमाल करा? वांगशी बोलता है, विंग ने काली शक्तियों का इस्तेमाल नहीं करा, उसकी बॉडी में ही काली शक्तियां हैं। जिंगे पूछता है, ब्रदर आप कहना क्या चाह रहे हो? वांगशी बोलता है, विंग स्पिरिट किंग और फॉलन एंजल का सन है, ना कि स्पिरिट क्वीन का। विंग के पास उस फॉलन एंजल की काली शक्तियाँ भी हैं और स्पिरिट किंग की स्पिरिट शक्तियाँ भी। लेकिन जैसा कि अगर दो शक्तियों के मिलने से किसी बच्चे का जन्म होता है तो वो अपने माता और पिता दोनों से ही पावरफुल होता है, उसी तरह विंग भी पावरफुल है। वो फिज़िकली नहीं बट स्पिरिचुअली दोनों शक्तियों को अपने अंदर समाता है। अभी तक विंग पर एक प्रोटेक्शन चार्म था जो कि उसकी उन काली शक्तियों को बाहर आने से रोक रहा था। लेकिन उस दिन जब जश्न के दौरान विंग पर हमला हुआ था, उस दौरान उसका वो प्रोटेक्शन चार्म टूट गया था। वो फॉलन एंजल विंग को हासिल करना चाहती है, इसीलिए मैंने तुम लोगों से उन शक्तियों का तालिस्मान बनाने के लिए कहा था, क्योंकि मुझे पता था कि कभी ना कभी ये वक्त ज़रूर आएगा जब किसी न किसी रीज़न से विंग अपना कंट्रोल खो देगा। जिंगे पूछता है, ब्रदर क्या वो विंग को इसलिए ले जाना चाहती हैं क्योंकि वो विंग की मदर है? वांगशी बोलता है, नहीं, वो विंग को इसीलिए चाहती है जिससे कि वो विंग को ख़त्म कर कर उसकी शक्तियों को हासिल कर सके। युआन बोलता है, लेकिन ऐसा कैसे कि ब्रदर वे फॉलन एंजल के सन हैं? वांगशी बताता है, मदर गॉडेस और फॉलन एंजल दोनों ही ट्विंस थी, लेकिन उनकी सोल एक ही टूटते तारे से बनी थी। जब मदर गॉडेस को उनकी शक्तियाँ मिली, एक्चुअली समझा ये गया था कि वो शक्तियाँ फॉलन एंजल को मिलेंगी क्योंकि वो मदर गॉडेस से बड़ी थी, लेकिन उन शक्तियों ने मदर गॉडेस को चुना, जिसके बाद वो फॉलन एंजल अपनी ट्विन सिस्टर से ही नफ़रत करने लगी और उन्होंने अपनी पावर्स बढ़ाने के लिए काली शक्तियों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। काली शक्तियों का इस्तेमाल करना मना था, और जब ये बात सभी को पता चली कि वो क्या कर रही हैं तो सबने उन्हें रोकना चाहा, लेकिन कोई इससे पहले कुछ कर पाता वो वहाँ से भाग चुकी थी। लेकिन उनके पास इनफ पावर नहीं थी। काली शक्तियाँ हैं लेकिन उन्हें उनसे भी ज़्यादा पावर चाहिए, और काली शक्तियों में शक्तियाँ पाने का एक तरीका वो भी है कि आप अपने ही बच्चे की बलि दे दो और उसकी शक्तियों को अपना बना लो। इसके लिए फॉलन एंजल ने विंग के फादर को चुना, जो कि एक स्पिरिट किंग है, क्योंकि तीनों ही रेलम धरती से जुड़े थे, लेकिन एक स्पिरिट रेलम ही ऐसा था जो धरती से नहीं जुड़ा था, बल्कि उसकी शक्तियाँ अपार और असीम थी, जो कि आत्माओं से परे भी जाती थी। उन्होंने विंग की मदर का रूप लिया और विंग के फादर को वशीकरण में कर लिया और ये बातें विंग की मदर को पता चली। उन्होंने जल्दी से उसके इस राज से पर्दा हटाया। वो वहाँ से भाग चुकी थी। विंग के फादर गिल्टी थे। विंग की मदर भी नाराज़ थी, लेकिन उन्होंने फिर बाद में उन्हें कभी इस चीज़ के लिए दोष नहीं दिया। फॉलन एंजल प्रेग्नेंट हो चुकी थी। सभी लोग उनके बारे में ढूंढ रहे थे और किसी तरह उनके बारे में पता लगा लिया गया और उन्होंने विंग को जन्म दिया था। विंग को जन्म देने के बाद वो उसका सेक्रीफाइस करने ही वाली थी, जिससे कि वो विंग की शक्तियाँ हासिल कर सके। लेकिन किसी तरह मदर गॉडेस वहाँ पर पहुँच गई और विंग के मदर एंड फादर भी, और उन्होंने उस बच्चे को फॉलन एंजल से छीन लिया। इससे पहले कि कोई उन्हें ख़त्म कर पाता, वो वहाँ से भाग गई। उसके बाद विंग को मून रेलम में लाया गया और वहाँ पर एक मीटिंग करी गई। मीटिंग में सभी का कहना था कि उस बच्चे को मार दिया जाए। वो बच्चा तभी तक स्पिरिट क्वीन के हाथों में ही था और वो उसे ही देख रही थी। वो चाहती थी कि वो विंग से नफ़रत करें, क्योंकि जो बच्चा उनके हाथ में है वो उनके हस्बैंड का और साथ में किसी ओल्ड लेडी का है। लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाई। जहाँ सभी लोग उस बच्चे को मारना चाहते थे, उन्होंने कहा कि वो उस बच्चे को रखना चाहती हैं। उनका कहना था कि इसमें कहीं भी इसकी गलती नहीं है, तो हम लोग एक इनोसेंट सोल को कैसे मार सकते हैं। वैम्पायर के देवता का कहना था कि विंग के पास ईवल पावर्स हैं, तो अच्छा है कि उसे मार दिया जाए। लेकिन विंग की मदर का कहना था कि ईवल पावर होने का मतलब ज़रूरी नहीं कि वो पर्सन भी बुरा हो। काली शक्तियों वाला इंसान प्योर हार्ट वाला पर्सन भी हो सकता है। मदर गॉडेस बोलती हैं कि लेकिन जैसे जैसे ये बड़ा होगा इसकी शक्तियाँ बाहर आएंगी। विंग की मदर का कहना था कि लेकिन हम उसे सिखा सकते हैं। वैम्पायर के देवता का कहना था लेकिन छुपाएंगे कैसे, वो फॉलन एंजल तो फिर इसके पीछे आएगी। लेकिन इसमें फॉक्स के देवता और मून गॉडेस ने साथ दिया था कि इस बच्चे को रख सकते हैं। विंग पर एक प्रोटेक्शन चार्म लगा दिया गया था, जिससे कि इसकी डार्क एनर्जी कंट्रोल में आ गई और उसके होते हुए वो फॉलन एंजल विंग के पास भी नहीं आ सकती थी। लेकिन उस दिन चांद की दशा बदलते हुए वो टूट गया और अब वो फॉलन एंजल विंग को पाना चाहती है। विंग को सीखना होगा कि वो अपनी पावर्स को कैसे कंट्रोल कर सके, लेकिन हमें भी उसका ध्यान रखना होगा।
मदर गॉडेस और चारों रेलम के किंग और क्वीन को ये बात बताने के लिए मैसेज भेज दिए गए हैं। वांगशी अपनी बात को ख़त्म करता है। युआन विंग की तरफ देखते हुए बोलता है, हम ब्रदर वे को बचाएंगे। म्यांमा भी बोलती है, हाँ मैं भी पूरा साथ दूंगी। जिंगी बोलता है, और मैं भी। फिर मैं परेशान किसे करूँगा? जिनलिंग को ये बातें पहले से ही पता थी, क्योंकि जिनलिंग विंग की ही शैडो स्पिरिट था और वो विंग की रक्षा करता था। सभी लोग चले जाते हैं। वांगची विंग के पास आकर बैठता है। वो उसके फोरहेड पर किस करता है और बोलता है, फ़र्क नहीं पड़ता तुम क्या हो, कौन हो, ये तुम्हारी असलियत क्या है। मेरा प्यार कभी नहीं बदलेगा जिसने तुम्हारे दिल से प्यार किया है। यहाँ पर शावू ने भी ये सारी बातें सुन ली थी। शावू बोलते हैं, ओह तो फिर तुम ये हो। और मज़े की बात यह है कि उसके बाद भी सभी लोग तुम्हें पसंद करते हैं, लेकिन मैं तुम्हें खुश रहने नहीं दूंगी। मैं तुमसे वांगची को छीन कर रहूँगी। जो तुमने मेरे साथ किया उसका बदला तो मैं लेकर रहूँगी। इधर फॉलन एंजल किसी भी तरह विंग तक पहुँचने का रास्ता ढूंढ रही होती है। तभी वो शावू के ब्लड पैक सेक्रीफाइस के संपर्क में आती है। इधर शावू ने अपने हाथ को कट कर कर ब्लड सेक्रीफाइस किया था और वो वेट कर रही थी कि बस किसी भी तरह उसकी ये फ्रीक्वेंसी फॉलन एंजल तक पहुंच जाए। यहाँ फॉलन एंजल किसी का वेट कर रही थी। जैसे ही फॉलन एंजल ये देखती है, वो शावू के साथ कम्युनिकेट करती है। शावू उससे बोलती है, मुझे किसी भी तरह प्रिंस वांगजी चाहिए और तुम्हें किसी भी तरह वो विंग चाहिए, तो मैं तुम्हें किसी भी तरह उसके पास ले जाऊंगी। तुम मेरी मदद करो और मैं तुम्हारी। फॉलन एंजल बोलती है, और मैं भरोसा कैसे करूं? शावू बोलती है, डील कर कर मेरी सोल का वन फोर्थ पार्ट मैं तुम्हें दूंगी, लेकिन तुम भी मुझे धोखा नहीं दे सकती। तुम्हें अपनी एनर्जीज़ का वन फोर्थ पार्ट मुझे देना होगा। फॉलन एंजल इस बात के लिए मान जाती है। विंग इधर होश में आ जाता है। होश में आ जाने के बाद उसे चीज़ें क्लियरली तो याद नहीं रहती, लेकिन हाँ उसे कुछ कुछ बातें याद रहती हैं। लेकिन वो इस बारे में किसी से नहीं पूछता, क्योंकि उसे पता है उसे कोई बताएगा तो है नहीं, तो पूछकर अपना ही क्यों दिमाग ख़राब करें। लेकिन वो सोचता है कोई तो रास्ता होगा जिससे उसे इस बारे में पता चल सके। विंग सोच रहा होता है। वांगची उसके पास आता है, क्या सोच रहे हो?
विंग सोचता है, बताने का कोई फ़ायदा तो होगा ही नहीं। वांगशी फिर पूछता है, क्या सोच रहे हो? इस छोटे से दिमाग पर प्रेशर मत डालो। विंग वांगशी की तरफ देखते हुए बोलता है, तुम्हारी नोज़ के बारे में सोच रहा हूँ। वांगशी बोलता है, क्या? विंग बोलता है, हाँ, इसे सक करने के बारे में। वांगशी का मुंह बिल्कुल खुला रह जाता है, क्या? उठे हो अभी बेहोश होकर, क्या चल रहा है इस दिमाग में? विंग उठकर वांगशी की लैब में बैठ जाता है। वांगशी की लैब में बैठ जाता है। बेहोश होकर उठा हूँ, मरने ही गया था। ये सुनते ही वांगशी विंग को टाइटली पकड़ लेता है। विंग बोलता है, अरे क्या हुआ? वांगशी बोलता है, कुछ नहीं। लेकिन वांगशी विंग को अपने से बिल्कुल भी दूर नहीं करना चाहता था, इसीलिए वो थोड़ा सा टेंस था विंग को लेकर। विंग इस चीज़ को समझता है और वो जल्दी से वांगशी के लिप्स पर एक लाइट किस कर देता है। वांगशी विंग को ही देख रहा होता है। विंग दोबारा से अपने लिप्स को वांगशी के लिप्स के क्लोज ले जाता है। दोनों एक दूसरे की क्लोजनेस को फील कर सकते थे। वांगशी विंग को ही देख रहा होता है, विंग भी वांगशी को देख रहा होता है। धीरे धीरे वो गैप को कम करता जाता है, लेकिन जैसे ही वांगशी को लगता है कि अब विंग दोनों के लिप्स को टच करने वाला है और किस होने ही वाली है, वैसे ही विंग जल्दी से उसकी लैप में से उठकर भाग जाता है और वांगची समझ नहीं पाता हुआ क्या। विंग ये देखकर काफ़ी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है। विंग वहाँ से भागने ही वाला होता है, लेकिन वांगशी जल्दी से विंग के पास जाकर उसे उसकी कलाई से पकड़कर अपनी तरफ खींच लेता है। वांगशी विंग के कान के पास जाकर बोलता है, तुम्हें पता है ना इन चीज़ों का अंजाम क्या हो सकता है? विंग बोलता है, जब हमें आगाज़ से डर नहीं लगता तो अंजाम की फ़िक्र हम क्यों करें। वांगची विंग को उसकी कमर से टाइटली पकड़ लेता है। विंग थोड़ा सा उठकर वांगची के फोरहेड पर किस करता है। उसके बाद वो वांगची की दोनों आंखों पर, उसकी नाक पर, उसके बाद उसके दोनों चिक्स पर, उसकी चिन पर और फिर धीरे से उसके होठों के पास जाकर उन्हें लिक कर लेता है। अब वांगशी को फिर से होता है कि अब विंग उसे किस करेगा, लेकिन विंग जैसे ही ये महसूस करता है कि वांगशी की पकड़ अब ढीली हो चुकी है, वो जल्दी से वांगशी को पीछे की तरफ धक्का दे देता है और वहाँ से भाग जाता है। वो वांगशी को अपनी जीभ दिखाकर भागता है, लेकिन वांगशी एक ईवल स्माइल के साथ विंग की तरफ देखता है जिधर विंग गया था। तैयार रहना मेरे प्यारे बनी, इसकी पनिशमेंट तो तुम्हें ज़रूर मिलेगी। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये पार्ट पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.